प्यारे बच्चों, जय हिंद, वंदे मातरम। आप सभी का स्वागत है आपके अपने चैनल Golden Pathshala में। इस क्लास में हम लोग विज्ञान के 35 प्रश्नों को हल करेंगे, जो कि आपके राष्ट्रीय आय एवं योग्यता आधारित छात्रवृत्ति योजना 2022-23 के लिए बहुत ही इम्पोर्टेंट हैं और रामबाण सिद्ध होंगे आपकी परीक्षा के लिए। इस क्लास में हम लोग 35 प्रश्नों को हल करेंगे। इसमें से आपके कितने प्रश्न हल हुए हैं, यानी आपके कितने प्रश्न सही हुए हैं, ये आप लोग कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखिएगा लास्ट में। और साथ में आप लोग क्वेश्चन का आंसर कमेंट में लिखते चलिएगा, ताकि हमको लगे कि हाँ आप लोग पढ़ते हैं, अच्छा पढ़ते हैं, कितनी आपकी तैयारी हुई है। बाकी सारे वीडियो आपके लगातार डाले जा रहे हैं, आप लोग पढ़ाई जारी रखिए और चैनल पर बने रहें। एक बार जिनको ज़रूरत हो वीडियो को ज़रूर शेयर कर दें उनके साथ, ताकि वो भी अपनी अच्छी पढ़ाई कर सकें। चलते हैं, पहला क्वेश्चन आपका इक्यानवे नंबर से शुरू होगा और इसी प्रकार से आपका जो क्वेश्चन पेपर है उसमें भी आपका शुरू होगा। ये मॉडल प्रश्न पत्र है, तो इक्यानवे से शुरू करते हैं। किसानों का मित्र किसे कहा जाता है? तो किसानों का मित्र कुत्ता, नेवला, बैल या केचुआ। इसमें कौन सा राइट आंसर होगा? तो इसमें राइट आंसर आपका केचुआ होगा। कुछ लोग कुत्ता भी लगाएंगे, लेकिन ध्यान रखना है कुत्ता किसानों का मित्र नहीं होता। किसानों का वो तो सबका मित्र है। कुत्ता जो है घर की रखवाली करता है, लेकिन केचुआ जो होता है ज़मीन को उपजाऊ बनाता है। तो किसानों का मित्र आपका केचुआ होगा, ये आपको ध्यान में रखना है। बानवे नंबर पर दिया गया कि रेफ्रिजरेटर तथा एयर कंडीशनर के बढ़ते प्रयोग से वायुमंडल में किस गैस की वृद्धि के कारण ओजोन परत का निरंतर क्षरण हो रहा है? तो रेफ्रिजरेटर और एयर कंडीशनर से कौन सी गैस निकलती है? तो उससे निकलती है भैया क्लोरोफ्लोरोकार्बन। ये तीसरा वाला ऑप्शन आपका राइट होगा, क्लोरोफ्लोरोकार्बन। इसको सी एफ सी भी कहा जाता है, सी एफ सी। तो ये भी ऑप्शन आपको मिल सकता है, तो ये भी ध्यान में रखना आपका, क्लोरोफ्लोरोकार्बन है ये। तिरानवे नंबर प्रश्न दिया गया है कि पाई के मान की खोज किसने की थी? तो पाई के मान की खोज आर्यभट्ट ने, वराह मिहिर ने, सुश्रुत ने या मनु ने। तो कौन सा राइट होगा? तो इसमें फर्स्ट ऑप्शन जो है राइट होगा, आर्यभट्ट ने जो है पाई के मान की खोज की थी। चौरानवे नंबर प्रश्न दिया गया कि दूरबीन की खोज किस वैज्ञानिक ने की थी? तो कक्षा छः की जो आपकी बुक है उसमें आपके दिए गए हैं खोज और उनके खोजकर्ताओं के नाम, तो वहाँ से आपको वो पूरी लिस्ट याद कर लेनी है, रट लेनी है। हम आपको पढ़ा देंगे, किसी दिन वीडियो में डाल देंगे। तो चैनल पर आप बने रखिए, जितना भी वीडियो डाला जा रहा है सभी को अच्छे से पढ़िए, तभी आपका कल्याण होगा और आप अच्छे नंबर ला पाएंगे, है ना।
तो चौरानवे प्रश्न दिया गया, दूरबीन की खोज किसने की थी? राइट आंसर होगा गैलीलियो। ये भी इंपॉर्टेंट प्रश्न है और आसान प्रश्न है, आप सभी लोग कर लोगे। पंचानवे प्रश्न दिया गया है कि इसरो की स्थापना किस वर्ष हुई थी? तो इसरो की स्थापना आपकी हुई थी उन्नीस सौ उनहत्तर ईस्वी में। बाकी आप ऑप्शन देख सकते हो, कोई भी ऑप्शन रख देगा। आपको ध्यान रखना है कि उन्नीस सौ उनहत्तर में इसरो की स्थापना हुई थी। इसरो क्या है? इंडियन स्पेस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन, ये इसरो का फुल फॉर्म है, इंडियन स्पेस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन। ठीक, इसरो का क्या है? फुल फॉर्म होता है। अगला प्रश्न आपका छियानवे दिया गया कि डॉक्टर वर्गीज कुरियन का संबंध किस क्रांति से है? तो ए ऑप्शन है हरित क्रांति, बी ऑप्शन श्वेत क्रांति, तीन ऑप्शन है पीली क्रांति, चौथा ऑप्शन भूरी क्रांति। तो छियानवे नंबर का राइट आंसर होगा आपका श्वेत क्रांति। डॉक्टर वर्गीज कुरियन को श्वेत क्रांति का जनक कहा जाता है। ठीक, और हरित क्रांति के जनक कौन है ये कमेंट बॉक्स में सभी लोग लिखिए। सत्तानवे नंबर प्रश्न दिया गया है कि पृथ्वी, अग्नि, त्रिशूल आदि किसके नाम है? तो किसके नाम भैया? ये सब मिसाइलें हैं। तो इसमें आपका दूसरा वाला सही हो जाएगा, मिसाइल हैं। अट्ठानवे नंबर प्रश्न दिया गया भारतीय डाक विभाग ने ई पोस्ट डाक सेवा किस वर्ष आरंभ की थी? तो इसमें आपके लिए ऑप्शन है 2001, 2002, 2003 और 2004। तो इसमें राइट आंसर आपका होगा 2001 ईस्वी में भारतीय डाक विभाग ने ई पोस्ट सेवा जो है शुरू की थी। निन्यानवे नंबर पर दिया गया है कि शिक्षा के स्तर को सुधारने के लिए आईसीटी योजना का प्रारंभ किस वर्ष हुआ था? तो इसमें आपका चौथा वाला ऑप्शन राइट होगा, 2004 ईस्वी में आईसीटी योजना का प्रारंभ किया गया था। सौ नंबर प्रश्न पर चलते हैं। तो इसमें दिया गया है कि भारत के प्रथम शैक्षणिक उपग्रह का नाम बताइए। तो भारत का प्रथम शैक्षणिक उपग्रह कौन सा है? फर्स्ट ऑप्शन ज्ञान दर्शन, दूसरा एडुसैट, तीसरा इग्नू, चौथा आपका इनमें से कोई नहीं। तो कौन सा राइट होगा? एडुसैट उपग्रह का नाम है जो भारत का प्रथम शैक्षणिक उपग्रह है। 101 नंबर प्रश्न इसी से रिलेटेड है, भारत के प्रथम शैक्षणिक उपग्रह एडुसैट को किस प्रक्षेपण यान से प्रक्षेपित किया गया था? तो इसमें आपका जो राइट आंसर होगा G S L V F one, first वाला ऑप्शन ही सही होगा, G S L V F one से जो है इसको प्रक्षेपित किया गया था। बाकी ऑप्शन आप देख सकते हो क्या ऑप्शन दिए गए हैं। अगला चलते हैं 101 से 102 नंबर पर चलेंगे तो आपके इधर दिए गए हैं। 102 नंबर आपका प्रश्न दिया गया है कि प्रथम भारतीय महिला अंतरिक्ष यात्री का नाम बताइए। प्रथम भारतीय अंतरिक्ष यात्री का नाम है कल्पना चावला। तीसरा वाला ऑप्शन इसमें राइट होगा। 103 नंबर प्रश्न दिया गया है कि भारत के प्रथम चालक रहित विमान का नाम क्या है? सभी लोग कमेंट बॉक्स में लिखेंगे। फर्स्ट ऑप्शन है लक्ष्य, दूसरा ऑप्शन है ध्रुव, तीसरा सूर्या और चौथा प्रशांत। तो चालक रहित जो विमान है उसका आंसर है लक्ष्य। लक्ष्य जो है चालक रहित विमान है प्रथम भारत का। बालको, हिंडाल्को, नालको का संबंध किससे है? तो बालको, हिंडाल्को, नालको का संबंध है भैया एल्युमिनियम उद्योग से। जब हम लोग पढ़ रहे थे तो हमने आपको अच्छे से ये बताया था बालको, हिंडाल्को, नालको क्या होते हैं, है ना। एल्युमिनियम उद्योग से संबंधित हैं ये। 105 नंबर प्रश्न दिया गया है कि भारत की सुपरसोनिक मिसाइल का नाम बताइए। भारत की सुपरसोनिक मिसाइल का नाम क्या है? पहला ऑप्शन है ब्रह्मोस, दूसरा है ब्रह्मांड, तीसरा समुद्र और चौथा है अंतरिक्ष। तो सुपरसोनिक मिसाइल कौन सी है? तो ब्रह्मोस आपकी हो जाएगी। 105 नंबर का फर्स्ट सही है। 106 नंबर प्रश्न दिया गया है कि परमाणु बम का आविष्कार किसने किया था? तो परमाणु बम का आविष्कार ऑटो हान ने किया था और तीसरा नंबर इसका सही होगा। मार्कोनी ने रेडियो बनाया था। किस, क्या बनाया था? रेडियो। रेडियो की खोज मार्कोनी ने की थी। और सर आइजक न्यूटन ने क्या किया था? इन्होंने गुरुत्वाकर्षण की खोज की थी। और चौथा ऑप्शन जो दिया गया थॉमस एडिसन, इन्होंने क्या किया था? विद्युत बल्ब का आविष्कार किया था। तो ये सब जितने भी आविष्कार और आविष्कारक हैं इनके नाम आपको याद रखना है। दो क्वेश्चन आपको कम से कम मिलेंगे, दो नंबर यही आपके राइट हो जाएंगे विज्ञान से। नीली क्रांति का संबंध किससे है? तो फर्स्ट ऑप्शन आपका दिया गया है मत्स्य उत्पादन से, यही आपका राइट आंसर होगा। मछली उत्पादन से संबंधित होता है नीली क्रांति। उर्वरक उत्पादन जो होता है उसका जो है तो वो है आपका भूरी क्रांति। और तिलहन उत्पादन पीली क्रांति। और दूध उत्पादन क्या है तो श्वेत क्रांति। तो ये क्रांतियों के नाम भी आपको हम किसी वीडियो में बताएंगे। सभी लोग चैनल पर जुड़े रहें और वीडियो को अंत तक जरूर देखेंगे। 108 नंबर बन दिया गया कि अंतरिक्ष में पहुंचने वाले प्रथम व्यक्ति का नाम क्या था? विश्व में, ये विश्व की बात की जा रही है और भारत की बात कर रहा दूसरा ऑप्शन होता और विश्व की बात कर रहा है तो आपका यूरी गागरिन होगा, चौथा नंबर आपका राइट होगा। ये आपको ध्यान में रखना है कि विश्व में पूछा जा रहा है कि भारत में पूछा जा रहा है। तो विश्व की बात करेगा तो ऑल वर्ल्ड की बात होगी, तो यूरी गागरिन का फर्स्ट चौथा ऑप्शन राइट होगा। 109 नंबर पर दिया गया न्यूट्रॉन की खोज किसने की थी? तो इसमें आपका कौन सा राइट होगा? हमने आपको बताया था कि भैया याद कर लेना। क्या याद करना है? एक सूत्र आपको हमने बताया था किसी वीडियो में, किसी मॉडल पेपर में हमने बताया था। क्या है? ईट पर नाच, ईट और टा, प और रा, ईट पर और नाच, ना और चा, ठीक। तो अब इसमें याद कर सकते हो, ई से होता है इलेक्ट्रॉन और टा से टॉमसन। तो इलेक्ट्रॉन की खोज टॉमसन ने की थी, यानी जे जे थॉमसन ने की थी। परमाणु, पा से परमाणु और रा से रदरफोर्ड, तो इसकी परमाणु की खोज किसने की थी? रदरफोर्ड की ने की थी। और न, ना मीन्स होता है न्यूट्रॉन और चा मीन्स चैडविक, तो न्यूट्रॉन की खोज चैडविक ने की थी। तो ईट पर नाच, ये सूत्र आप समझ लो रामबाण है। कोई भी आपको ये तीन प्रश्नों में से पूछेगा तो आपको कंफ्यूजन नहीं होगा और राइट आंसर आप लगा दोगे। 109 नंबर में कौन सा राइट होगा? तो आपको चौथा नंबर आपका ए, दूसरा ऑप्शन सही हो जाएगा, जेम्स चैडविक ने जो है न्यूट्रॉन की खोज की थी। 110 नंबर प्रश्न दिया गया है कि मानव निर्मित रेशा नहीं है, तो मानव निर्मित रेशा कौन सा नहीं है? ये नायलॉन दिया गया है, टेरिलीन दिया गया है, पॉलिस्टर दिया गया है, तो कौन सा है? चौथा वाला ऑप्शन आपका सही होगा रेशम, क्योंकि रेशम जो होता है रेशम कीट से प्राप्त किया जाता है, तो ये आपका प्राकृतिक रेशा है। बाकी तीनों क्या दिए गए हैं? मानव निर्मित रेशे दिए गए हैं। अगला प्रश्न दिया गया है, कार एवं ट्रक की खिड़कियों में किस प्रकार की प्लास्टिक का उपयोग होता है? तो कार और ट्रक की खिड़कियों में ऑप्शन आपका देगा मेलामाइन, बैकेलाइट, एक्रिलिक, स्टायरोन या थर्माकोल। तो इसमें आपका राइट आंसर होगा एक्रिलिक। कार एवं ट्रक की खिड़कियों में किस प्रकार की प्लास्टिक का उपयोग किया जाता है? तो एक्रिलिक। 112 नंबर प्रश्न दिया गया है कि डायनेमो की खोज किसने की थी? तो माइकल फैराडे। माइकल फैराडे ने डायनेमो की खोज की थी। अगला प्रश्न आपका दिया गया है कि 113 नंबर प्लास्टिक रासायनिक रूप में क्या है? फर्स्ट ऑप्शन है असंतृप्त हाइड्रोकार्बन, संतृप्त हाइड्रोकार्बन और तीसरा है एक तथा दो दोनों। तो इसमें राइट आंसर आपका होगा असंतृप्त हाइड्रोकार्बन बहुलक होते हैं प्लास्टिक, है ना। 114 नंबर प्रश्न दिया गया है कि विशिष्ट प्लास्टिक की जिस पर, एक विशिष्ट प्लास्टिक जिस पर तेल तथा जल नहीं चिपकता उसका नाम क्या है? तो इसमें जो राइट आंसर आपका होगा टेफ्लॉन होगा। क्या होगा? टेफ्लॉन। 114 नंबर का राइट है तीसरा वाला। अगला प्रश्न पर चलते हैं। एक सौ एक सौ पंद्रह नंबर दिया गया है, रस्सी रेशे मजबूत पाइप बनाने में प्लास्टिक का प्रयोग किया जाता है। तो मेलामाइन, टेफ्लॉन, एक्रिलिक या पॉलीप्रोपिलीन। तो भैया इसमें जो राइट आंसर आपका होगा पॉलीप्रोपिलीन का प्रयोग किया जाता है, यानी पीपी का प्रयोग किया जाता है। जो इंडस्ट्रियल एरिया होता है उसमें पीपी बोलते हैं, पॉलीप्रोपिलीन, है ना। 115 नंबर में चौथा सही है। 116 नंबर पर दिया गया है पैकिंग संचायक सेल के केस बनाने में किस प्लास्टिक का प्रयोग किया जाता है? तो इसमें राइट आंसर आपका होगा स्टायरोन। स्टायरोन को थर्माकोल भी कहा जाता है। 117 नंबर प्रश्न आपका दिया गया है कि थर्माकोल का दूसरा नाम क्या है? तो राइट आंसर सबको पता ही है, स्टायरोन होता है। ये भी आपका इम्पोर्टेंट प्रश्न था। 118 नंबर प्रश्न पर चलते हैं तो इसमें दिया गया है कि धूप के चश्मे को स्थायी रूप से नीला बनाने के लिए कांच में मिलाया जाता है। स्थायी रूप से चश्मे को नीला बनाने के लिए, नीला रंग देने के लिए क्या मिलाया जाता है? तो पहला ऑप्शन सिल्वर आयोडाइड, दूसरा कोबाल्ट ऑक्साइड, तीसरा सीरम, सीरियम ऑक्साइड और चौथा है इनमें से कोई नहीं। तो ध्यान रखेंगे इसमें जो राइट आंसर आपका होगा वो आपका हो जाएगा कोबाल्ट ऑक्साइड। क्या होगा? कोबाल्ट ऑक्साइड इसका राइट आंसर होगा। अगला प्रश्न आपका दिया गया है 119 नंबर, पके हुए मिट्टी के बर्तनों को क्या कहते हैं? तो पिकी, पके हुए जो मिट्टी के बर्तन हैं वो आपकी मृतिका कहलाते हैं। दूसरा वाला ऑप्शन सही होगा। 120 नंबर पर दिया गया टेफ्लॉन किसका बहुलक है? टेट्रोक्लोरो, टेट्रोफ्लोरो इथाइलिन का या बिना, बिनाइल क्लोराइड का, क्लोरोपीन का या एसिटिलीन डाइक्लोराइड का। तो किसका राइट आंसर होगा, कौन सा राइट होगा? तो फर्स्ट वाले में, फर्स्ट वाला ही ऑप्शन सही होगा। 120 नंबर में फर्स्ट ऑप्शन सही होगा, टेट्राक्लोरोइथाइलिन, इसका जो है बहुलक होता है ये। अगला प्रश्न आपका दिया गया है कि पौधे के किस भाग से जूट के रेशे प्राप्त होते हैं? तो जूट के रेशे किस भाग से प्राप्त होते हैं? तो तने से प्राप्त किया जाता है जूट। तो फर्स्ट ऑप्शन आपका जूट होगा। आम भाषा में इसको पटुआ के नाम से भी जाता है, इसे पटसन कहते हो। तो पटसन के तने से प्राप्त किया जाता है। रेशम के रेशे कहाँ से प्राप्त किए जाते हैं? तो इसमें जो दूसरा वाला ऑप्शन सही है, कोकून से प्राप्त होता है। और रेशम कीट किन पेड़ों पर नहीं पाले जाते? रेशम के कीट जो होते हैं वो आम तौर पर तो सहतूत के पेड़ पर पाले जाते हैं, लेकिन और भी ऑप्शन इसमें दिए गए हैं, इनमें से एक गलत है वो लगाना है। तो इसमें जो राइट आंसर होगा वो आपका आम का पौधा होगा। आम के पेड़ पर नहीं पाले जाते हैं, बाकी तीनों पर आमतौर पर पाल सकते हो। 124 नंबर प्रश्न दिया गया है कि रेशम प्राप्त करने के लिए रेशम कीटों के पालन का विज्ञान क्या कहलाता है? तो रेशम कीट पालन विज्ञान क्या कहलाता है? तो ये भैया राइट आंसर इसमें होगा सेरीकल्चर, दूसरा वाला ऑप्शन इसमें राइट होगा। 125 नंबर प्रश्न लास्ट दिया गया है, कठोर जल के साथ झाग देने वाला रासायनिक पदार्थ क्या है? तो कठोर जल के साथ झाग कौन देता है? तो इसमें राइट आंसर आपका हो जाएगा डिटर्जेंट, जिसको सर्फ भी कहते हो। तो दूसरा ऑप्शन आपका सही हो जाएगा।
तो इस प्रकार से आपके ये पैंतीस क्वेश्चन हुए और पैंतीस प्रश्नों में आपके कितने सही हुए हैं ये कमेंट बॉक्स में लिख कर जाइएगा। और वीडियो जो भी जिनको भी ज़रूरत है आपके साथियों को, उन तक वीडियो को एक बार ज़रूर शेयर कर दें ताकि उनको भी लाभ प्राप्त हो सके, है ना। और अपनी पढ़ाई जारी रखिए। आपको, आप लोगों का छः नवंबर को पेपर भी होना है, तो पेपर के अनुसार आपको मान लीजिए चलिए एक महीने का टाइम बचा है, उसमें आपको बहुत कुछ पढ़ना है। तो डेली आपकी लाइव क्लासेस साढ़े सात बजे होती हैं शाम को, जिसमें मैथ आपको इस समय हम पढ़ा रहे हैं। तो गणित के हर मॉडल पेपर का हम सलूशन आपको दे देंगे और pdf आपको टेलीग्राम चैनल पर दे दी जाएगी, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दिया रहेगा। वहाँ से आप टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर लेंगे, वहाँ से जो है pdf डाउनलोड कर लेंगे, ठीक है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।